इमरान साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि चैंपियंस ट्रॉफी पर हम लास्ट में आएंगे, अब वो तो समझ लीजिए सेकंड प्रायोरिटी हो गया। हमारी कल की हार बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे ये कहते हुए भी अफसोस हो रहा है। मैंने जब कल saim ayub को इनिंग्स खेलते हुए देखा, पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, the way he was playing, जिस जारहाना अंदाज में वो खेले थे, and he was lucky as well, क्योंकि अगर हम देखें तो south africa की बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं थी और उसका फ़ायदा उठाया saim ayub ने। सबसे पहले saim ayub की बात करेंगे, फिर वन बाय वन हम बाकी प्लेयर्स की तरफ आते हैं। एक वीडियो उनकी वायरल हुई हुई है काफ़ी, जहाँ पे उन्होंने आफरीदी को बोला है, अब्बास को, कि सिंगल मत लो अब यहाँ पर। तो उसका क्या मकसद था, उन्होंने क्यों कहा और why didn't he let that opportunity to win कि वो अपनी सेंचुरी मुकम्मल कर लेते, बहुत बड़ी सेंचुरी होती उनकी।
हाँ, ये बहुत एक बड़ी बात है कि अपनी सेंचुरी मिस कर देना और अपने मुल्क के लिए मिस कर देना, ये बड़े लोगों की और बड़े प्लेयर्स की निशानी है। मैं समझता हूँ कि saim ayub को जब हम पहले रेट करते थे, आज से अगर कोई छः महीने पहले की बात करें, तो उसने सीखा है, लर्न किया अपनी गलतियों से।
हाँ,
जब हम कहते थे नो लुक शॉट मारता है, मुंह उठा के मार देता है, और ऐसे शॉट शॉट मारना आसान नहीं है। लेकिन इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि saim ayub अभी ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएं और हम उनको सर पे उठा लें, जैसे बाबर को सर पे उठाया था, तो फिर अभी उतारना बड़ा मुश्किल हो गया। तो मेरा ख्याल है कि अभी बहुत टाइम बाकी है कि उसको एक ग्रेट प्लेयर कहना या अच्छा प्लेयर, ठीक है, टैलेंट है, हाँ, गुड गुड इनिंग है, और एक दो इनिंग या दो चार दस इनिंग से आप ये जस्टिफाई नहीं कर सकते कि हाँ ये बहुत ही कोई बड़ा आने वाले वक्तों में लेजेंड बन जाएगा।
a good innings made by him.
देखिए, कुछ प्लेयर आते हैं जिनके अंदर बहुत अच्छी स्किल्स होती हैं, बट वो उन स्किल्स के ऊपर ही रहते हैं, वो अपने आप को ग्रो नहीं करते हैं, नई टेक्निक्स नहीं सीखते हैं जो मॉडर्न डे क्रिकेट की टेक्निक्स है।
हाँ,
उसने जो मॉडर्न डे की क्रिकेट की टेक्निक्स हैं वो उसने सीखी हुई हैं, वो शायद अपने लर्निंग स्टेज पे उसी पे काम कर रहा था। अगर आने वाले दौर में क्रिकेट और बदलती है और तेज़ होती है, तो अगर वो उसके साथ नहीं ढलता तो जो हाल बाबर आज़म का हुआ है कि बाबर आज़म एक ड्राइव के ऊपर ही सारी क्रिकेट खेल गया, ये आ, मैं एक टेक्निकल बात बता रहा हूँ, सुनने वालों को समझ आ गई होगी कि उसी के जोम में वो चला गया और आज लोग मेरा ख्याल आहिस्ता आहिस्ता वो भूलते जा रहे हैं बाबर आज़म को, और नया टैलेंट सामने आता जा रहा है। ये देखिएगा, दो दिन दूर नहीं है जब बाबर आज़म का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। Pakistan में बड़े बड़े लेजेंड आए, दुनिया में बहुत बहुत लेजेंड आए, लेकिन जब उनके उनसे अच्छे आए तो पहले वाले भूल गए। तो मुझे लगता है कि अब वो वक्त आ गया कि Pakistan को नया टैलेंट, जिस तरह saim ayub आए हैं, इस तरह एक एक करके कुछ नहीं, पाँच पाँच दस दस सालों में एक आधा बंदा मिल ही जाएगा, जिस तरह का सेटअप हमारे मुल्क में क्रिकेट का चलता है।
हम्म
लेकिन मुझे अफसोस यही होता है कि इस तरह का टैलेंट, बहुत सारा ऐसा टैलेंट है जो वेस्ट हो रहा है अभी भी, जो कि आपकी डोमेस्टिक और जूनियर क्रिकेट में ऊपर नहीं आ रहा, वो पसंद और नापसंद की वजह से नहीं आ रहा। सो जो saim ayub है उसके हवाले से जो आपने उसका इंट्रो दिया था, एक्सीलेंट इंट्रो था और वो इसका डिज़र्व करता।
बिल्कुल सही बात है। और इमरान, मैं पर्सनली अगर देखूं तो कल saim ayub की जो मुझे अच्छी बात लगी, for me I would say कि for me it was a century, just he was two runs away और नहीं ले पाए हैं, हम्म। मौका दे रहे थे और पता नहीं क्यों मुझे ऐसे लग रहा था जैसे कोई दूसरा भी नहीं चाह रहा कि उनकी सेंचुरी मुकम्मल हो जाए, छोड़ ही नहीं रहे हैं। जब फोर लगाया था अब्बास अफरीदी ने, ही कुड हैव रन, लेकिन वो नहीं आए, साइम ने भी मना कर दिया। मगर ये हाँ,
लेकिन रिकॉर्ड तो रिकॉर्ड होता है, रिकॉर्ड बन जाता, पता नहीं अब वो उतनी पास जा पाएंगे या नहीं जा पाएंगे।
और देखिए जो अच्छी बात थी वो ये थी कि एक तो लकी भी रहे हैं, मतलब फील्ड प्लेसमेंट मुझे कोई बहुत शानदार नहीं लगी कल south africa की, इस लिहाज से क्योंकि saim ayub मुसलसल शॉट लगा रहे थे लेग साइड पर और वहाँ पर मैंने देखा कि कोई फील्डर वहाँ पर नहीं खड़ा था, नोइंग द फैक्ट कि saim ayub वहाँ पर खेल रहा है तो उनको एज हासिल हो रहा था, उनकी बाउंड्री ज़्यादा वहीं पर लग रही थी।
फिर देखिए देखिए
फिर उन्होंने वेरिएशंस के साथ खेला है, उन्होंने एक ही शॉट नहीं लगाते गए हैं वो, उन्होंने वेरिएशंस के साथ खेला है, जहां पर अच्छी बॉल पड़ती थी वो उसका फुल पूरा भरपूर फ़ायदा उठाते थे, फुल टॉस पर भी उन्होंने भरपूर फ़ायदा उठाया है, तो अच्छी बैटिंग उनकी जानिब से हमें देखने को मिली है। डोंट यू थिंक कि south africa की जो कल बॉलिंग थी और जो फील्ड प्लेसमेंट थी, दो कैचेस भी ड्रॉप हुए, उसका भी काफ़ी फ़ायदा हुआ है Pakistan को?
देखिए, कैच ड्रॉप होने का फ़ायदा तो प्लेयर को होता ही होता है, उसको दूसरी ज़िंदगी मिलती है।
हाँ
लेकिन जहाँ फील्ड प्लेसिंग की थोड़ी बात करें, मैं थोड़ा सा आपको करेक्ट कर दूँगा। जब आपके इब्तदाई छः ओवर्स होते हैं तो सर्कल का एडवांटेज हमेशा से ही जो अप शॉट्स खेलने वाले बैट्समैन वो उठाते हैं, और saim ayub हमेशा ही अप शॉट्स खेलते हैं ज़्यादा, और उन्होंने सर्कल का फ़ायदा उठाया जो आपको नहीं लग रहा था कि फील्डर्स बाहर नहीं है।
हाँ, हम्म, नहीं नहीं, मैं आखिरी आखिरी ओवर्स की बात कर रही हूँ।
आखिरी ओवर्स की अगर बात करें तो जब आपको बॉल बॉल नहीं फुटबॉल नज़र आ रहा होता है ना, तो फिर आप शॉट्स अपनी मर्ज़ी से खेलते हैं, तब आपका रिस्ट, आपका पाँव, आपका हेड हंड्रेड परसेंट काम कर रहे होते हैं।
हम्म
सो इसलिए आपको फिर गैप मिलना शुरू हो जाते हैं। सो गैप ढूंढने के लिए रिस्ट प्लेयर होना बहुत ज़रूरी है। अगर मॉडर्न डे क्रिकेट देखें, जो रिस्ट नहीं यूज़ करता वो रन्स नहीं करता।
हम्म,
सो saim ayub फ्लो में आ चुके थे, उन्हें गैप मिल रहे थे, तो वो जब आप राइट लेफ्ट कॉम्बिनेशन, जब टीम में एक, एक बड़ी इंपॉर्टेंट आपको आज बात बताता हूँ, जब आपके सामने right and left hand combination होता है ना, मतलब नियाजी खेल रहे थे इरफान, तो वो राइट हैंडर थे, और जब साइम थे वो लेफ्ट हैंडर थे, तो राइट एंड लेफ्ट कॉम्बिनेशन किसी भी फील्डिंग कैप्टन के लिए मुश्किल क्रिएट करता है, आपको चेंजेस करनी पड़ती है क्विक, बॉलर को भी मसला होता है।
हाँ, राइट और लेफ्ट थे, बिल्कुल बिल्कुल मुश्किल होता है। और George Linde George Linde as a spinner, हाँ एज अ स्पिनर भी उनके लिए मुश्किलात नज़र आ रही थी, जब जैसे ही यू नो वो स्ट्राइक रोटेट हो रही थी तो वहाँ पर उन्हें भी बॉल करते हुए प्रॉब्लम होती थी।
यस, बिल्कुल, right and left left hand combination दुनिया भर में बड़ा कामयाब रहता है।
हम्म,
सो uh, मेरा ख्याल है कि वो ये भी एक प्रॉब्लम था, वो आपने सही आइडेंटिफाई किया कि अगर फील्ड प्लेसिंग में मसला था तो बॉलर को भी मसला हो रहा था।
हाँ
जब राइट हैंडर आता था तो उसको लाइन चेंज करनी पड़ती थी, लेफ्ट हैंडर आता था तब उसको लाइन चेंज करनी पड़ती थी।
हाँ,
तो ये एक बहुत टेक्निकल चीज़ होती है क्रिकेट के अंदर।
बिल्कुल सही। और इसी के साथ अगर हम देखते हैं तो BabarAzam कल वैसे कादिर और मेरी हम हमने सोचा था कि अगर बाबर इकतीस तीस रन कर देते हैं तो कादिर जो है वो केक लेकर आएंगे, लेकिन आज खैर वो आए नहीं और आज उन आते भी नहीं है, वो सैटरडे को उनकी ऑफ होती है। लेकिन ये है कि वो तीस क्या उन्होंने इकतीस रन बनाए और मैं ये सोच रही थी कि लगता है उन्होंने सुन लिया है कादिर की बात।
तो एक केक के साथ एक तो केक के साथ एक पेस्ट्री भी ले आए, फिर इकतीस रन बना दिए ना।
हाँ, मतलब वो एक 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 रन के ऊपर जो है वो पेस्ट्री भी बनती है। तो वो मंडे को हम ज़रूर उस चीज़ का इंतज़ार करेंगे, सेलिब्रेशन भी करेंगे कि चले बाबर ने इकतीस रन स्कोर किए हैं after a long time in the any international match. लेकिन ये है कि अगर हम बात करें बाबर इकतीस रन बना सके, स्ट्राइक रेट अच्छा था उनका, बेहतर था, लेकिन रिजवान को क्या हो गया कल?
लेकिन उससे पहले मैं आप, मैं लास्ट कल यहाँ बैठा हुआ था तो आपने कहा कादिर और बाबर की बात नहीं करते, तो आपने आते ही उनका जिक्र छेड़ दिया कि वो अब केक लेके आएंगे उनके लिए। सो मैं, मैं कहता हूँ ना, बाज आ जाएं, बाबर को छोड़ दें आप।
देखिए, इन्होंने मुझे कहा था कि अगर बाबर स्कोर करते हैं हाफ सेंचुरी तो आप चार पाउंड का केक लेकर आएंगे। तो मैंने कहा कि बिल्कुल खुशी से, अगर बाबर आजम हाफ सेंचुरी करते हैं तो इससे बड़ी और खुशी की क्या बात है, लेकिन उन्होंने नहीं की।
ओके,
अब कल के मैच में उन्होंने थर्टी वन रन्स बनाए हैं, स्ट्राइक रेट भी उनका बेहतर था निस्बतन, अगर इसी तरह से वो जारी रहते तो शायद।
पहली दो गेंद दो गेंदों पे दो चौके मारे, दो बॉलों पे आठ हुआ, और उसके बाद उन्होंने खेले अठारह बॉल और और अठारह बॉलों पे उन्होंने आई थिंक सो इक्कीस रन बनाए, तो फिर वो अपने स्ट्राइक रेट पे वापस आ गए।
हाँ हम्म हाँ देखिए वो सिर्फ पहली दो बॉल्स पे ही उनका स्ट्राइक रेट जो है वो बेसिकली कैलकुलेट हुआ है, जो अच्छा था, लेकिन उसके बाद अगेन वही चीज़ और वो फिर प्रेशर में आ गए। ये जो प्रेशर है ये साइम पर नहीं था, ये इनफैक्ट शुरू के आप समझ लें एक दो बॉल्स में इरफान पर भी नज़र आया। जैसे ही उन्होंने चौका लगाया उसके बाद उनका वो प्रेशर ख़त्म हो गया। तो बाबर ने तो आते ही दो चौके लगाए, फिर बाबर क्यों प्रेशर में आ गए?
देखिए मैं आज आपको एक बात बताता हूँ, ये बाबर को क्लिप काट के ना टिप भेज दीजिएगा, शायद वो अपने कोचेज़ की बात नहीं सुनते।
हम्म
देखिए बाबर ने जो अपने इकतीस रन बनाए ना, वो अपनी स्किल के ऊपर बनाया, जो उसकी नेचुरल स्किल है, जो उसका नेचुरल टैलेंट है।
हम्म हम्म
बट नेचुरल टैलेंट तक नहीं, अब आपको नई क्रिकेट के लिए नई शॉट सीखनी पड़ेंगी।
हम्म
जब आपके पास शॉट्स ख़त्म हो जाती है ना, तो फिर आप बोंगी बोंगी शॉट मारते हैं। तो जिस शॉट पे वो आउट हुए ना, तो वो टाइम हुआ और ना वो उस डायरेक्शन में खेलने वाला शॉट था, और ना ही उतनी एबिलिटी थी उसके बाजुओं के अंदर कि वो उस शॉट को उठाकर, छोटा ग्राउंड था ना। अब आप देखें हाई स्कोरिंग ग्राउंड है, south africa ने दो सौ दस कर लिया, तीन बॉल पहले ख़त्म कर दिया मैच को। सो बाबर को अपनी गलतियों पे काम करना पड़ेगा, वापस अपने क्लब में आ जाएं।
हम्म
मेरा आज बाबर को मशवरा है कि उनका एलसीसी में क्लब लगता है, वापस आएँ, चार से पाँच क्लब के मैचेस खेलें। जब आप फिर नीचे से स्टार्ट करेंगे तो आपको रियलाइज़ होगा, आपका दिमाग भी नीचे आएगा और आप दोबारा से जो भूली हुई चीज़ें हैं वो सीख लेंगे। आपको पहली क्लास में आ जाना चाहिए, फिर आप दोबारा से ग्रेजुएशन कर लीजिएगा, हमें कोई इतराज़ नहीं है।
हम्म
सो आपको नीचे आना पड़ेगा, अपनी डोमेस्टिक क्रिकेट खेलनी पड़ेगी। फिर आप जब जाएंगे ना तो आपको अपना भूला हुआ सबक याद हो जाएगा जो आप भूले हुए हैं।
बिल्कुल।
सो मेरी, मैं इससे ज़्यादा बाबर के ऊपर बात करूंगा तो फिर बहुत सारे
नहीं नहीं, देखिए ये उनकी हमदर्दी के लिए है। हम चाहते हैं कि हमारे यहाँ से जैसे saim ayub अभी कर रहा है, अगर वो इसी तरह से मेंटेन रखता है अपनी पेस को, अपनी बैटिंग स्टाइल को, तो वो बहुत आगे जा सकता है। वो हमारे लिए एक बड़ा बेहतरीन ऑलराउंडर बन सकता है। लेकिन BabarAzam की जो एक क्लास मेंटेन हुई थी हम सबके दिलों में, दिमागों में, वो आज भी बरकरार रहनी चाहिए और ये बाबर तैयार हो सकते हैं हमारी तरफ से।
देखिए लाइक बच्चे को ख़राब करने में ना घर वालों का भी बहुत बड़ा हाथ होता है।
हाँ,
अब हमने भी बहुत ख़राब किया है, जैसे कादर अब केक की बात कर रहे हैं, इकतीस, वो मुझे सेंचुरी पे कहते हैं ना, मैं आपके मुंह से सुनता तो मुझे बड़ी खुशी होती कि यार इसकी सेंचुरी के लिए कहा जा रहा है।
खैर वो मजाक की बात थी, लेकिन अब वो सीरियसली हो चुकी है।
अब क्या कह सकते हैं आप देखिए ना, आ, मेरा ख्याल है कि बाबर को अपनी चीज़ वापस आ जाना चाहिए, डोमेस्टिक खेलनी चाहिए, क्लब क्रिकेट खेलनी चाहिए।
देखिए, आपको याद होगा कि बासित अली साहब ने कहा था कि तीन छक्के अगर बाबर ने लगा दिए तो मैं अपनी वीडियो जारी करना बंद कर दूंगा। तो उनको पता था कि सिर्फ ये अब चैंपियंस कप की बात थी, अपनी होम ग्राउंड्स नहीं, फैसलाबाद था, इतनी मतलब वहाँ पर तो रन्स बन रहे थे, लेकिन ये कि वो नहीं लगा पाए थे। तो इट मीन्स कि जो लेजेंड्स हैं वो कहीं ना कहीं जानते हैं कि ये हमारा जो प्लेयर है, देखिए उन्होंने बाबर को डे वन से ग्रो होते हुए देखा है, जितने आपने भी देखा है, कई ऐसे लेजेंड्स हैं जिन्होंने बाबर को निखरते हुए देखा है, बाबर को शॉट्स लगाते हुए देखा है।
मैंने भी देखा है, हमने देखा है, हमसे बहुत जूनियर।
देखिए कल आसान टारगेट क्यों था south africa के लिए रिजवान और बाबर का, वो एक ही दिन में समझ चुके थे कि ये कहाँ पर किस तरह से इनको जो है वो हमने अंडर प्रेशर करना है।
देखिए मुझे लगता है कि अब रिजवान को ये रियलाइज़ कर लेना चाहिए कि टी ट्वेंटी में उसकी जगह नहीं बनती, स्टेप डाउन कर देना चाहिए आज ही।
हम्म
अगर इस सीरीज़ के बाद अगर रिजवान क्योंकि अच्छे इंसान है तो मैं समझता हूँ अच्छे इंसान को चीज़ें रियलाइज़ हो जाती हैं, तो अगर आप ईमानदारी के साथ, आप क्रिकेट के साथ लॉयल हैं, Pakistan के साथ लॉयल हैं, तो रिजवान साहब को स्टेप डाउन करना चाहिए और फ़ौरन उनको वापस आ, आ जाना चाहिए अपने फिफ्टी ओवर और हंड्रेड टेस्ट मैच के फॉर्मेट के ऊपर।
हम्म
किसी के लिए जगह छोड़ दें, किसी का फ्यूचर मत तबाह करें। अगर आपको लेट क्रिकेट मिली है तो आपका मतलब है कि आप भी आने वाले लोगों को लेट क्रिकेट देंगे। सेकेंड वन कि आपने अपनी टीम में as a wicket keeper batsman खिलाया उस्मान खान को, क्या प्लेयर है?
हम्म
आप मुझे कोई भी बंदा बता दे कि वो लगता है कहीं से international प्लेयर, कहीं से भी लगता हो, ठीक है, वो आपको एक मोहल्ले का प्लेयर लगता होगा।
नहीं अब तो नहीं।
आपकी टीम, आपकी टीम को एक अच्छी पार्टनरशिप चाहिए, आप आके मुंह उठा के लट शॉट, बोंगी शॉट मार रहे हैं, मतलब समझ से बाहर है ना। कमेंटेटर भी हंस रहे थे कि यह क्या बच्चों की क्रिकेट हो रही है। कल डॉक्टर नुमान साहब भी आपसे यही बात कर रहे थे कि वो बंदा किस तरह फिट इन हो गया। क्या अगर आपको कोई entertainment के लिए बंदा चाहिए, हमें जो ज़राए बताते हैं कि उस्मान साहब जो हैं वो बहुत अच्छे एंटरटेनर हैं, वो लोगों को खुश रखते हैं, लोगों को जुगतों में लगाए रखते हैं, लोगों को, भाई अगर आपको अपना स्ट्रेस दूर करना है तो भाईजान पूरी दुनिया में स्टेज, थिएटर्स, ड्रामाज हैं, अपनी मैनेजमेंट को कहिए कि आपको स्ट्रेस दूर करने के लिए और एक्टिविटीज़ करवाएं। अपनी टीम के अंदर एक बंदा ना रखें कि जो आपका स्ट्रेस दूर करे, आपको हंसाए, आपको खुश करे। ये इस तरह से तो बस फिर मैं वही कहूँगा टीसी करके आप जितनी मर्जी क्रिकेट खेलने में मुल्क का बेड़ा गर्क होगा। दो बंदों को, बल्कि तीन बंदों को फिल फॉर टीम में से लेफ्ट कर देना चाहिए सलमान अली आगा। आप आप इमेजिन करें मीरब कि जिस बंदे को आप कहते हैं अभी Pakistan का, Pakistan की टीम का वाइस कैप्टन है वाइट बॉल का, उसको आप जिम्बाब्वे में फ्लॉप होने के बाद उसको टीम से बाहर निकाल देते हैं।
हाँ, कप्तान होने के बावजूद।
तो वही कप्तान वाइस कैप्टन होने के पहले आपने जिम्बाब्वे में उसको एज ए कैप्टन खिलाया, आपने देखा कि यार इसका कैलिबर नहीं है, हम तो कब तब भी शोर डाल रहे थे यार ये किस तरह आप जस्टिफाई कर रहे हैं आप इसको वाइट बॉल टी ट्वेंटी के अंदर।
हाँ। हम्म।
फिर आपने उसको जिम्बाब्वे south africa में कंटिन्यू किया एज ए वाइस कैप्टन, फिर आपने उसको अब टीम में खिला नहीं रहे।
हम्म।
मतलब आपको नहीं समझ आ रही कि आपके डिसीजंस क्या हैं। आकिब जावेद साहब को ये समझ नहीं आ रही, अपने घर के अंदर तो उन्होंने बना लिया था जीत का फार्मूला। मैंने आपसे पहले भी कुछ शोज पहले बात की थी, आपके घर के अंदर तो जीत का फार्मूला है, बाहर का क्या फार्मूला है? बाहर का फार्मूला आपके पास नहीं है। मतलब कि आप घर के शेर हैं, आप कागजी शेर हैं, बाहर जाके भी तो जीत के दिखाएं ना। हमें घर के अंदर जीत तो आप जीत, मतलब आपने अपनी मर्जी की पिचेस बना ली, टर्निंग पिचेस बना ली, जब आप बाहर खेलने जाएंगे तो बाहर क्या करेंगे? मैं मैं मानता हूँ कि south africa अगर यहाँ आता है तो आप उनको हरा देते हैं, इट मीन्स कि आप पर उनमें कोई डिफरेंस नहीं है।
क्या करेंगे? हम्म।
फिर चैंपियंस टीम वही होती हैं जो दुनिया के दूसरे मुल्कों में जाके हराती है। जैसे इंडिया ने साउथ ऑस्ट्रेलिया को जाके ऑस्ट्रेलिया में वन साइडेड मैच हराया, गो कि ऑस्ट्रेलिया ने कम बैक किया, लेकिन उन्होंने एक दफ़ा किसी को बताया तो सही ना कि यार इस तरह हम भी क्रिकेट खेल सकते हैं जिस तरह आप क्रिकेट खेलते हैं।
हम्म।
सो आकिब जावेद साहब ने क्या किया, देखें पूरी क्रिकेट के ऊपर कब्जा कर लिया।
हम्म।
माजरत के साथ, माजरत के साथ चेयरमैन साहब, आपके सारे डिसीजन आपको वापस आके लग रहे हैं। आपने जब जब जिसको पावर दी है उस उसने अपनी पावर का गलत इस्तेमाल किया है, गलत इस्तेमाल।
क्योंकि पावर बहुत ज़्यादा दे दी है ना, कांधों पर बोझ बहुत ज़्यादा डाल दिया है
देखिए पहले दिन आके वकार यूनिस को पावर दी, वापस ले ली। आपने गैरी कर्स्टन को पावर दी, वापस ले ली। आपने गिलेस्पी को पावर दी, वापस ले ली। वो दोनों नाराज़ होकर चले गए। आपका क्या इमेज जाएगा दुनिया के अंदर कि आप अपनी ज़ुबान पे खड़े नहीं होते? पहले आप उसको उसकी मर्जी के ऊपर कोचिंग पे बुलाते हैं, उसके बाद उसे सारी पावर छीन लेते हैं सिर्फ एक डिसीजन के ऊपर कि आपने आकिब जावेद आपने आकिब जावेद से ज़ुबान कर ली कि यार अब सब कुछ तुम करोगे।
एक मैच पर या हम्म। हम्म।
इसका मतलब है कि आप नॉन आप प्रोफेशनल नहीं हैं, आप अनप्रोफेशनल हैं, आपको क्रिकेट का कख नहीं पता।